के कि अच्च के अच्च के अच्च के अच्च के अच्च का तो आज हम लो जुडए हैशूनी से शिकर्थ तक के session में दोस्तों जहां पर आज day number two है और आज simplification part one का discussion दोस्तों करने वाले है So very very good morning, good morning, good morning and good morning everyone. स्वागात है आप सभी लोग का, उमीद करता हूँ दोस्तों कि आप सब लोग healthy होंगे, करने के लिए दोस्तों दोको ने यहां पर शूने से शिकरता की series को शुरू किया था कि आप लोग अब कही ना कहीं मन में आपकी यह ना रहा है कि मुझे basic से अगर मैं करता मैं तो शायद मैं ज्यादा score कर पाता because यह दोस्तों जो session है पूरा का पूरा वो basic से रहने वाला है, तो शुरूआत करेंगे दोस्तों आज के motivation code के साथ में और आज का motivation code के वाला आप सभी लोग के लिए कि the expert in anything was once a beginner तो जितने भी दोस्तों यहां पर जुड़े हैं, जितने भी लोग यहां पर beginner हैं, उनको मैं expert बिनाने की बात करने वाला हूँ और यह motivation code के वाला आप सभी लोग के लिए हैं, कि जो भी महारती हुए हैं ना, वो एक ना एक दिन तो शुरुआत की होंगे, और वही दोस्तों हम लोगों ने कर दिये शुरुआत, जो शुरुआत उन लोगों ने की थी महारती बनने के लिए दोस्तों वो शुरुआत हम कर दिये और आज दोस्तों इसका day two है, और day two में दोस्तों लोग बात करने वाले हैं, यहां पर simplification पार्ट बहुत जबर्दस तरीके से महाल बनने वाला है, क्योंकि जो मैंने आज का framing की है ना, वो काफी शांदार है, believe me, आपको मजा जाएगा, मतलब आप तो शहद ऐसे प परसात लाई जाए, है ना, वो emojis जिसमें दिल बने होते हैं, लगना चाहिए मुझे कि आप सब बिल्कुल तायार हैं परफॉर्म करने के लिए, और फिर हम सिल्सिला शूडू करेंगे और उसकी बाद बिल्कुल भी उखेंगे नहीं, है ना, तो उमीद करेंगों कि एक ब जाए, यह बैच फरी है, बिल्कुल मैं कमेंट बॉक्स में कह रहा हूं, है ना, इस फरी है बैच फरी है, और बिल्कुल फरी रहेगा, चिंता मत करें, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो जितने भी लोग आप नहीं जुनें, प्लिस आप लोगों से गुजारिश रहेगी क आपको हमारी class का video event सबकी class का video जो है on time मिल सेके तो please subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस करें आँगे बढ़ेंगे दोस्तों आज हम लोग का foundation day, जो foundation classes का day number two है, और दोस्तों करनों थोड़ा सा recall करें, हम लोग कौन कौन से exam cover करने वाले हैं, हम लोग कुल मिला के 14 exam cover करने वाले, 14 exam we are going to cover, जो लोग आज पहली बार मुझे देख रहे हैं, उनको बता दें, इस class के जरी हम लोग 14 exam, 14 major exam cover करेंगे, RBI clerk, RBI PO, SBI clerk, SBI PO, SBI PO, SBI SO, IBPS clerk, IBPS PO, IBPS SO, assistant RBI, RBI grade B, all regional cooperative bank, SBI grade A, LIC, GIC, pre mains दोनों होंगे, क्योंकि मैंस तुम्हें शाम को पढ़ा ही रहों चार वजे और प्रेलिम से पढ़ा रहा हूं, तो यह सारे के सारे 14 exam दोस्तों cover होंगे, और class duration दोस्तों है, वो 65 days का है, 65 days crash course, 65 days foundation course आप लोग का है, और दोस्तों जिसका day 1 हो चुका है, आज हम लोग का day 2 है, आज हम लोग simplification part 1 इस तरह से पूरा-पूरा कारवा हम लोग यहाँ पर continue करेंगे, यह PPD आपको मिल जाएगी, आपकी PDF मिल जाएगी, आपको तो यहाँ पूरा-पूरा schedule जो है, वो मिल जाएगा कि कब कौनस दिन क्या-क्या होने वाला है, यह पूरा-पूरा day wise आपका, मैंने topic wise schedule बुना रखा है कि हम लोग इस इस दिन यह चीज़े पूरी-पूरी करते च है और उमीद करता हूँ कि दोस्तों, आप सब लोग जो हैं, आप सब लोग समझेंगे बात को, तो अगर मैं बात करो simplification, basically आपके एग्जाम में आते हैं, 4 टाइप के simplification मेरी बात को सुनिएगा, एक होता है, based on percentage, based on fractions, based on exponents, and based on basic operations, basic operation का मतलब होता है, square, cube, square root, cube root, multiplication, वगर basic operation मतलब basic calculation, जो आप लोग मैस पर देखते हैं, square निकालना, square root निकालना, उस पर अधारित सवाल हो गया, square root हो गया, cube root हो गया, ठीक है, multiplication पर हो गया, addition पर हो गया, मतलब कुछ basic operation पर होते हैं, मतलब मतलब को सकते हैं, mislinious, तो basically आज का जो agenda रहेगा हमारा, वो यह रहेगा क कि हम केवल इन दो पर काम करें, है न, मतलब percentage वाले questions उड़ा दें, और fraction वाले questions को सीखेंगे आज, बागी कल की class में लोग जो है, exponents और basic operation देखेंगे, उमीद करता हूँ दोस्तों, आप सब लोग बिल्कुल तयार होंगे, मैंने आज 30 सवाल लिये हैं, पूरे-पूरे, overall, और 30 सवाल का discussion किये बिना मैं नहीं जाने वाला आज यहां से, तो उमीद करता हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ready होंगे, तो बिल्कुल बतादो comment box में कि तुम लोग बिल्कुल तयार हो, हाँ या ना, जल्दी, तयार सम लोग बताओ, सब लोग बिल्कुल तयार हो, परफ करेंगे, और कल दोस्तों लोग exponents और basic operation वाले simplification करेंगे, जिसमें सब कुछ होता है, square, cube root वगरा होता है, तो basically based on percentage की बात करेंगे, अब यहां पर चार टाइप्स की सवाल बनते हैं, एक तो होते हैं, बिल्कुल ललू-लाल सवाल, बिल्कुल कमर के बैट जाओ, कमर की अधरित सवाल, जो की simplification आपके आते हैं percentage पे, वो different different category पे divide करते हैं, जैसे कि मैं बात करूंगा type 1, type 1 percentage में normal आपसे calculation बोलता है, निकालने के लिए, जैसे कि आपसे बोलेगा 20% of 540, आपसे बोल दिया 20% of 540, यह simple calculation है, इस तरह के exam में आते हैं, और यह type 1 में आता है, जहां पे आप देखेंगे बहुत ध्यान से, जो इसका basic होता है, वो यह होता है दोस्तों, कि अगर मैं हटाऊं percentage तो upon में आएगा 100, और यहां पे मैंने multiply किया है 540 से, अब अगर मैं देखूं तो 0000 मैंने काट दिया, 2 को 54 से multiply करूंगा, तो यहाएगा 108, this is the basic calculation, यह क्या है हमारा एक basic calculation है करने का, मैंने बोला 30% of, मैंने बोला 30% of 630 मैंने बोला, तो आपके जहन में केवल यही आता है, कि 30 upon 100, into हो जाएगा आप लोगा 630, cancel, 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 3,900, 9, 3,600, 18, यही तो करते हो भई, यही करते, बट दोस्तों, ऐसे मत करना बिलकूल भी बता रहे, ऐसे मत करना कि क इकना समय होगा नहीं मेरे पास, ऐसे नहीं करना, यह basic है, आपको मैंने बता दिया, कि हटता है percentage upon में 100 आता है, और फिस 00 कम आस्ता लवस्ता करते हैं, बट दोस्तों, this is not the right way, अगर मैंने आप लोगो उसे बोला कि 40% off, अगर आप लोगो निकाला है 640, तो क्या करोगी मु 16, 24, 25, आंसर आगया 256, तरीका ये है, मैंने बोला 60% off, 840, भई मैंने बोला 60% off, 840, हटा percentage, दो 0 कटे, तो यहां हो जाएगा 640, 24, 48, 50, तरीका समझे हाँ या ना, ये बहुत normal calculation है, मैंने बोला 70% off, 900, तो आपने देखा, हटा percentage, 0, 0 कटा, multiply करोगे, यहां आजागा 630, ये करना है हमें, और ये है मेरा type 1, जो बिल्कुल सिंपल से होते हैं, type 1 आपने बना लिया, इस तरह से, बहुत अराम से बना दिया, ठीक है, मैंने बोला 25% off, 600, हटा percentage कटा, तो 25 को 6 से multiply करूँगा, तो यहां आजाएगा, आपको पता होने चाहिए, इसको आपको fast fast करना है, तो type 1 होते हैं आपके चुन्नूलाल सवाल, हम type 1 को क्या बोलते हैं, चुन्नूलाल बोलते हैं, मतलब जो आसान होते हैं, जो की easily बन सकते हैं, clear है बताईए, हाँ या ना, ये type 1 category में आ गया, ठीक है, अब भरते हैं type 2 category मे जहां पर थोड़ा सा decimal वाले आ जाते हैं हमारे percentage, decimal वाले percentage बोले तो कैसे, मैंने बोला किया आप लोगों से, for example, मैंने बोल दिया कि 17.5 percentage of, है ना, 17.5 percentage of 3600, मैंने for example बोल दिया, ये calculate करना है, ये करके दिखाओ, है ना, 17.5 percent, अब जब कभी वे decimal आ जाता है ना, तो साप है हमारे, कि सर, decimal आ गया, क्या करें, इतना difficult, difficult था, क्या करें, अरे हाँ, PDF मिल जाएगी, PDF मिल जाएगी, सबर रखो, आज जो सवाल की PDF है, वो आपको, आपके इस वीडियो के description box में मिल जाएगी, चिंता मत करो, तो 17.5 percent of 3600, मुझे calculate करना है, अब यहाँ पर decimal आ गया, महेश सैनी, टाटा बाय बाय है, आपको मैं टाटा बाय बाय करता हूँ, तो यहाँ पर क्या करोगे इस बात को समझना, जबी भी कभी decimal आपको देखने को मिल जाए, है ना, decimal जबी भी कभी आपको देखने को मिल जाए, अब यहाँ पर 0.5 है, तो अगर मैं इसको एक काम कर 2 से buts, 2 से V 입九, नहिए फरक पर पड़ेगा , नहीं पड़ेगे से, 2 से मिल इसको ऑन मिल जटिप्लाई कर दूं यहाँ पर जो गर मैं दोसे मिल भाई कर दूंगा मेरे और minus 70, तो यहां आजाएगा आप लोगा 630, बोलो हाँ या ना, clear हुआ मामला येस और नो, आप तरीके से समझेगा कि मैं क्या कर रहा हूँ, अगर decimal कभी आ जाए, तो ओपर नीचे multiply करके इसको whole बना लो, थाकि कोई दिक्कत ना हो, मैंने बोला, for example, आपसे 22.5% of 1800, इसको मना हो, अगर देखा जाए, 22.5% of 1800, अगर मैं यहां पर देखू, तो अगर मैं इसको 2 से multiply कर रूम पर नीचे, तो यहां पर कितना हो जाएगा आप लोगा, 45 हो जाएगा मेरे भाई, 45% हो जाएगा और यहां पर कितना हो जाएगा, 900 हो जाएगा, बात खत्म, भाई, यह कट जाएगा ना यहां पर, तो यह सब पता होना चाहिए, आपको, हम आपसे पूछेंगे, फिर आपको बताना होगा, तो यह पूरा-पूरा 45% of 900 बन गया, हटेगा, 95 हो जाएगा, 45, 36 और 440, 405 इसका अंसर आगया, तरिका संजाएगा, अभी सीख लो, इसके बाद आप बनाओगे, सीख लो, इसके बाद आप इसको बनाओगे, यह ना, ठीक है, clear है, अब जरह आगे भरते हैं, थोड़ा सा लेवल को और बढ़ाते हैं, मैंने बोला आपस लोगों से, for example के त percentage of 6400, इसको बनाई है, यहाँ पर किस से multiply करोगे, मुझे बताओ, यहाँ पर किस से multiply करोगे, मुझे बताओ, अगर मैं यहाँ पर देखू, तो 0.25 है ना, अगर देखू, 0.5 है तो हमेशा क्या करना होता है, multiply by उपर नीचे 2 से करना होता है, अगर आपका 0.25 दिख जाए तो क्या करोगे, into 4, divide by 4 करोगे, तो असान हो जाएगा, into 4, divide by 4 करेंगे, तो मेरे भाई असान हो जाएगा, 12.25 है मेरे प्यारे दोस्तों, 12.5 नहीं है, देखो सब लोग 800 बोल ले है, सब 800 बोल ले है, गलत कर दिये माम मेरे भाई 12.25 है, 12.5 नहीं है, माजरा समझो बात को, 12.25 है मेरे लाल, मेरे मुनना, मेरे हरे, मेरे नीले, मेरे पीरे, मेरे गुराभी, 12.25 है ना की 12.5 है, तो 12.25 है तो यहाँ पे अगर आप देखें, decimal की बाट 0.25 है, तो आप 4 से उपर निचे multiply कर सकते हैं, तो अगर मैं मैं यहाँ पे 4 से को multiply करता हूँ, उपर निचे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आप लोग का, आप लोग का, यह सवाल बन गया आप लोग का, cancel, cancel, 16 को 50 से multiply करो, 800, 16 को 1 से multiply, 16, 800-16, मतलब कितना हो जाएगा, आप लोग का, 784 हो जाएगा, मैरे भाई, तो आंसर हो यहाँ पे 784, बात समझ मैं ही हाँ यहाँ यहाँ ना, अभी सवाल तो नहीं, अभी सवाल भूमी का बना रहे हैं, यह सब क्या बन रही है, बिल्कुल भूमी का बन रही है, उसके बद आप उडाओगे, सवाल देंगे फिर उडाना, पले सीख लो, जरूरी है जो मैं सिखा 4 से multiply और 0.75 आए तब ही आप 4 से multiply करेंगे, एक सब और दूँगा, उमिद करूँगा आप सब लोग इसको सही तरीके से बनाएंगे, यह सब और दूगा, उमिद करूँगा आप सब लोग जो हैं बहुत अजबर्दस तरीके से इसको बनाएंगे, अगला देखो, मैंने बो 16.75% of 800, अगर मैं यहां बनाऊं तो मैं क्या करूंगा, मैंने कहा था 0.25 आएगा, तो 4 से multiply उपर नीचे, 0.5 आएगा, दो से उपर नीचे multiply, है ना, और 0.75 आएगा, तो किस से multiply करोगे, चार से multiply करोगे, तो यहां पर अगर देखा जाए, अगर मैं 4 से उपर नीचे multiply कर देता हूं इसको, तो यहां हो जाएगा, अपलोग का 200, हो जाएगा, और 4 को अगर मैं 0.75 से multiply करूंगा, तो जी मिलेगा 3, और 4 को 16 से multiply करूंगा, 64, तो 64 और 3 हो जाएगा, अपलोग का 67, तो तो solve करोगे तो यहां आ जाएगा 134 आ जाएगा समझ गया हां या ना बताना yes और no comment box में ज़रूर comment किज़ेगा कि यहां सर क्लिर हो गया मैं फिर सी लिख रहा हूं अगर 0.25 आता है तो वहां पर 4 से अउपर निचे multiply करना अगर 0.5 आता है तो वहां पर 2 से उपर निचे multiply करना और अगर आता है 0.75 तो आप लोग यहां पर 4 से उपर निचे multiply करोगे बात खتم इस दिस clear to all, yes or no, यह मामला set है, मामला बिलकुल fix हो गया, बताइए comment box में हाँ या ना, यह आपका type 2, एक और दे रहा हूँ, एक और दे रहा हूँ, ताकि आगे जो हम सवाला भी करेंगे तो गल्ती ना करो आप लोग, एक और दे रहा हूँ, मैंने बोला 13.25% of 1600, इसको तो यहाँ पर देखो, into 4 और into 4 करोगे, because 0.25 है, तो यहाँ पर कितना आएगा आप लोग का, 400 आ जाएगा, ठीक है, और जब multiply करोगे आप इसको, 13 को 4 से multiply करोगे, तो कितना आप लोग का, 52, 52 और 0.25 को 4 से multiply करोगे, एक 52 और एक हो जाएगा 53, because 13.25 को अगर आप multiply करते हो 4 से, तो अगर मैं इसको देखूं, 13 plus 0.25 into 4 से multiply किया, आपने, जब 4 को multiply किया 13 से, तो यहाँ पर आगे 52, और यहाँ पर जाएगा 1, तो 53 हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा 53 percentage of कितना हो जाए 12, 20 और 21, तो 212 यहाँ पर इसकांस रहाएगा, बात क्लिर बताओ, बहुत मैंने अराम से बता जाएगा, जल्दवाजी नहीं की, तो 212 इसकांस रहाएगा, बात खत्म, यस और नो, कमेंट बोक्स में कमेंट कर बताएगा, गिरू जी, हाँ मजा आ गया, ठीक है, यह हो गया type 2, अगला बढ़ते हैं, type 3, जब आपके fractions में आते हैं, percentage जैसे कि, आपसे बोला जाएगा, 16 completed 2 by 3 percentage, इस तरह के percentage आपके सामने आ में convert करना पड़ता है, अगर मैं यहाँ पे दिहान से देखूँ, तो यहाँ पे हो जाएगा, 16 completed 2 by 3 percentage है, इसका मतलब होता है, 3 into 16, 48, 48 में 2 add करोगे, तो हो जाएगा, 20, 16 को 3 से multiply किया, 48, और 2 add किया, तो यहाँ जाएगा 50, तो जाएगा 50 by 3 percentage, upon में अब हटेगा, तो 0 आए 1 by 6 बोलूँगा, और यहाँ हो जाएगा 216, इसको solve करोगे तो आएगा 36, अभी मैं इसका तुम लोगो दूँगा चूरन, जिसमें सारे fraction value लिखी होंगी, बस आपको क्या करना होगा, केवल और केवल उसको याद करना होगा, सारी चूरन, मैं तुम लोगो चूरन के form में पिपिटी दूँगा, दो पन्ने की पिपिटी दूँगा चूरन के form में, जिसमें सारे के सारे important, important percentage value को fraction value के conversion दे रखे हैं, तो अगर आपके जहन में वो होगा, तो आप फसोगे नहीं कभी, मैंने बोला, 14 complete 2 by 7 percentage, percentage of कितना होगा आप लोग का, 3, 4, 3, दूँगा, अभी च होता है मेरा, 1 by 7 हो जाएगा, ठीक है, इंटू यहाँ हो जाएगा, 3, 4, 3, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 49 हो जाएगा, बात खत्म, हाँ महापक double value आज है, है ना महापक पर double value आप बैंक महापक पर परचेस कर सकते हैं, double value है बैंक महापक में, ठीक है, यह हो गया, अगर मैं आप लोगों से बोलू, 22 complete 2 by 9 percentage, इसका मतलब क्या होता है, जल्दी बताओ, तो इसका मतलब यहाँ पर कितना होगा, अगर इसको solve क अगर होगे तो होजाएगा 200 upon 9 percentage, तो इसका मतलब यहाँ पोजाएगा 2 upon 9, यह आपको बताओंगा भी, मैं आपको सारी पिपटी दूँगा, उसमें सब चुरन लिखा होगा, है ना, clear है, चलो, मैंने बोला आप लोगों से, for example, मैंने बोला, 87 complete, या 83 complete, 1 by 3, यह क्या होगा इसको देखो जाएगा, अभी सवाल करोगे तुम लोग, perform करना, यहाँ पर आप देखोगे, इसको बोल सकते हो, 100 minus, 16 complete, 2 by 3 percentage, तो यह होता है आप लोग का 1, और यह होता है 1 by 6, तो यहाँ हो जाएगा 5 by 6, सारा चुरन मिलेगा, चिंता ना करो, सारा सब कुछ मिलेगा, चिंता ना करो, ठीक है, 5 by 6 हो गया, clear है यहाँ तब की, इसके अलावन मैंने बोला आप लोगों से, 37.5% कर मैं आप से बोलू, तो इसका मतलब होता है मेरा कितना, 3 by 8, अभी मैं सब तुम लोग को दे दूँगा, पिपिटी सारी तुम लोग को दे दूँगा, चिंता मत करो, ठीक है, तो यहाँ इस तरह से बनाते हैं, टाइप 4 आपका आता है, जो कि ठोड़ा सा बड़ा expansion होता है, जैसे कि मैंने बोला 1, 1, 6, complete 2 by 3%. तो यह इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा है, इसका मतलब होता है क्या, 100 plus 16, complete 2 by 3%, तो 1 plus 1 by 6 होता है, तो मतलब यहाँ होता है 7 by 6, तो यह होता है थोड़े से बड़े, percentage जो हैं वो दे रखे होते हैं इस तरह से बन जाता है type 4 में मतलब बढ़े हा हूती type अगर मैं आपसे बोलू 36 complete हो जाएगा 2 by 3 तो यहां पर क्या बोलोगे भाई ड्रैक लिए नहीं पता मुझे पता इसका मतलब हो जाएगा कितना 20 plus 16 complete 2 by 3 बोल सकता हूं 20 का मतलब हो जाएग बोलो हाँ या ना तो यह थोड़ा सा समझने वाली बात थी थोड़ा सा expansion किया गया है यहां पर उमीद करता हूं कि चीज़े आपको यह समझ में आ रही होगी तो अब यहां तक continue हो गया तो अब हम सवाल लगाते हैं मैंने समझाया कि किस तरह से break करना होगा यह आपको पता होना चाहिए है ना कि किस तरह से break करना है चीज़ों को समझना है मैंने बोला आप लोगों से 157 complete 1 by 7 percentage इसका मतलब क्या होगा तो इसका मतलब यहां हो जाएगा 100 plus 57 complete 1 by 7 percentage इसका मतलब 1 हो जाएगा और यहां पर देखा जाए कितना हो जाएगा आप लोग का 4 by 7 इसका मतलब क्यों हो जाएगा 4 by 7 कैसे 7 7 49 plus 1 7 7 49 plus 1 50 और 35 मतलब इसका मतलब हो जाएगा कितना 4 by 7 percentage हटेगा अप और में जाएगा तो 4 by 7 मतलब यहां हो जाएगा 11 by 7 हो जाएगा तो यह मैंने कुछ आपको बता दिये सिखा दिये कि जब कभी इस तैप के percentage आपको निकालने को आएंगे तो आपको यह पता होना चाहिए चूरन किसको किसको चाहिए बता दो comment box में कि हां सर मुझे चाहिए मुझे चाहिए तो मैं सबको दो चूरन जिसमें सारे कि सारी एक चार्ट है यहां पर गलती कर दी गलती से मेरे से वह चार्ट मिस हो गया इस PPT में मैं चार्ट एड़ कर दूँगा percentage to fraction value कैसे निकाले और वह सारी चार्ट आपको मैं प्रोवाइड कर दूँगा ताकि आपके जहन में कोई दिक्कत ना हो ठीक है सब याद कर लेना सब हो जाएगा तो कोशन के जाए सब लोग बिल्कुल तयार हो सबको मिलेगा चूरन चिंता ना को सबको मिलेगा चूरन सब लोग चाट लेना आज बैठके है ना और यह अपने नसों में इंजेक्ट कर लेना कि percentage value को fraction value से कैसे करते हैं तो सब लोग बिल्कुल तयार perform करने के लिए बिकॉस अब सवाल आने वाले 15 सवाल हैं जिसमें आपको ताबर तर परफॉर्म करना पड़ेगा बहुत जबर्दस तरीक से perform करना होगा ठीक है तो सब लोग बिल्कुल तयार पटाफट से कमेंट बॉक्स परफॉर्म करने के लिए मतलब कोशन आप दीजिए हम बिल्कुल आने के लिए बिल्कुल तयार हैं क्योंकि ये चीजे हो गई बेसिक हमारा हो गया और बेसिक हमारा हो गया तो अब आपको कोई दिक्कत ने होगी perform करने में बनाने में तो सब लोग बिल्कुल तयार है perform करने के लिए त 15 सवाल है based on percentage, उसके बाद fraction वाला scene भी बनेगा आज है तो पहला सवाल यह आपके सामने बनाईएगा, एक simple सवाल से शुरुवात कीए, ताकि आपका हाथ रम जाए, calculation करने में, टाइमर दिया, मैंने आपको 20 सेकंड का उड़ा दीजे, तक तक एक बार हम शेयर कर देते हैं, क्योंकि बच्चे जो हैं, वेट कर रहे हैं इस particular session की link का, आप लोग शेयर कर दीजे फटा फट से एक बार, तक तक मैं भी यहां पर शेयर करता हूँ, और इसको बनाईए, गाल, वेट को लारा हैं, एक वेट नाईए, वसके बूट को जा रहा है, गाल, को दाना है? ज़लो तो सवाल असान था मैंने जान पूचके रख़गा कि आप लोगको बने मेलाप मूंझ कि कैसे उलाना है यहां पूरा पूराल? भिथ गया Sondug अफ्किन सकते तो 2 को 16 से मल्टिप्ला यहां हो जाएका 32 भिथ गया Sondug फूर अप्किन सकते तो आप एट ऑप्शन नमबर एप समझ में आया हाँ या ना अरे भाई इसमें हिंदी क्या करूँ मैं ये तो हिंदी में लिखा हुआ है 20 मतलब अब कुछ इसमें नुमेरिकल टर्म आप क्या दो को भी बें हिंदी में लिखूँ क्या करूँ मैं क्लिर है तो इस तरह से सवाल करना है इसलिए मैंने पहले ही बता दिया था ताकि आप गल्ती ना करो यहाँ पर अगला सवाल 20 सेकंड दिये उड़ा दीजे यहां पर देखो सवाल असान है और बनाएंगे तो बनेगा अराम से हटेगा पसंटे जीरो जीरो कट जाएगा तो 4-45J 25 26 हो जाएगा यहां पर नहीं हटए का पसंटे ही पर संटिजेरो जीरो कट जाएगा तो 8-16 8-7 जा 56-57 हो जाएगा और माइनस करेंगे आउख मेंवेगा और माइनस एक इतना ओदाओ छे हो गया, ठीक है यहां पर रेखा जा 6 हो गया 7 और 6 13 हो गया और 5 और 3 8 हो गया माइनस करें यहां पर 600 तो यहां पर कितना हो गया 2 3 6 हो गया बात ख़तम option number आ गया B ठीक है बन गया ना सीख लो बाद में मत बोलना कि सर यह कैसे कर रहो यह कैसे कर रहो बनाईए अब यहां देखो 25 का मतलब होता है 1 by 4 because हटेगा upon में आएगा 100 तो यहां हो जाएगा 1 by 4 हो जाएगा और 1 by 4 से में काटूंगा तो यहां हैगा 110 बोलो आएगा because 25% मैंने बोला ना तो 25% का मतलब मेरे भाई क्या होगा 25 by 100 हो जाएगा और यहां पर कितना हो जाएगा और यहां जाएगा चार थो हो जाएगा 3 by 4 into हो जाएगा आपलो का 640 हो जाएगे और minus प्लस करेंगे यहां पर क्या 30 परसेंट पर चार सो हटेगा 04 के जीड़ घटेगा मतलब हो जाएगा 120 तो 4 से यहां पे किती बाल ज़ागा 160 बाल जाएगा तो यहां हो जाएगा आप लोग का 110 यहां हो जाएगा आप लोगका 480 और यहां आप लोगका 120 तो 480 और 120 कितना हो ग़िए आप लोगका 600 600 और 110 मतलब हो जाएगा साथ सु दस बात खतम आंसर आगे कितना आप लोग का option number C अब जब मैंने तुम लोगों को सिखाया यहाँ पे तो आप ये चीज नोटिस कर लिजे कि 25% का मतलब क्या होता है मेरा 1 by 4 होता है कि मैंने अभी निकालना आपको सिखाया है अभी ठीक है ना अभी वापस आगया थोड़ा सा वेट कर लेकर थोड़ा सा है ना अभी ठीक हो गया ना comment box में ताना comment करके yes और नो तेक है अभी सही हो गया कोई रिक्कत नहीं थी है थोड़ा सा वो लैप टॉप मेरा ना वो पावर ओफ हो गया था बैटरी ज्यादा चाल्ज हो गया थी तो स्लीपून पे चला गया था इसलिए थोड़ा सा बफरिंग हो बीच में बाकी भी ठीक है ना चलो तो रू अभी सही हो गया फिर से है ना तो यहां पर अगर इसको बनाया जाए तो क्या करेंगे में यहां पर ट्राइ करो उसको 55% of 320 45% of 180 and 30% of 600 यहां पर क्या करोगे चलो यहां देखो अब यहां पर बोला गया 55% of 320 बोला गया है यहां यहां बोला गया 45% of 180 और यहां बोला गया 33% of 600 तो जबी भी कभी आपको 55% निकालने के लिए बोला जाए तो आप क्या करोगे आप निकालो 50 plus 5 तो 50% इसका आधा होता है 50% मतलब आधा मतलब 160 और 5% मतलब हो जाएगा कितना 16 कभी जिन्दगी में गलत नहीं करोगे क्या कि अब मैंने समझ ना इसका मतलब है 55% तो इसका मतलब हो जाएगा 50 plus 5 हो जाएगा यहां पे तो 50 और 5 तो अगर मैं 50% निकालोंगा तो 50% इसका हाफ हो जाएगा मतलब हो जाएगा 160 और 5 का मतलब होता है 1 by 20 तो जब आप 320 का 1 by 20 करोगे सुआ है न तो होजाएगा 16 एड करोगे तो यहां हो जाएगा मेरा 176 हो जाएगा 20-5 हो जाएगा 50 पर तो influenced 90 का मतलब हो जाएगा 1 हो जाएगा और 33 percentage ने हटेगा कटेगा तो यहां हो 18 18 और 19 तो 6 और 7 और 8 पंद्रा करी गया एक 9 और 10 आठ 18 18 और 7 कितना जाएगा प्लुका 18 और 7 हो जाएगा 25 फिर यहां पर कितना हो जाएगा प्लुका 2 और 3 और 4 मतलब 455 clear है बताओ देखो 2 से multiply भी आप चाहो तो कर सकते हो है ना बट मुझे लगता है कि यह असान थोड़ा सा पड़ता है for example मैंने आप लोगों से बोला कि मुझे बताएगे 45 परसेंटेज ओफ इसी यह है तो आप यहां पर into 2 by 2 भी कर सकते हो बट यह भी असान है 50-2 तो 50-5 तो अगर मैं इसको देखों तो हो जाएगा 50-5 हो जाएगा यहां पर तो 50% इसका मतलब हो जाएगा 120-12 तो यहां हो जाएगा 108 मतलब यह practically थोड़ा सा औरली टाइप हो रहा है मेरा यह थोड़ा सा औरली बन रहा है चीज़ें यहां पर आपने डेकली बोल दिया कितना 108 आपका आ जाएगा है इस तरह से करोगो तो शायद बाकि आप उपर निचे 2 से मिल्टिप्लाई भी कर स तो यहां हो जाएगा मेरा 120 और उधर मृटिप्लाई करोगे तो 90 तो 90 % of 120 हो गया तो अगर सको solve करोगे तो यहां है एक 108 तो तो तरीका दोनों है आपके पास है ना या तो यह कर लो या तो यह कर लो पर मुझे लग रहा है कि यह ज़्यादा असान है पहला यह ज्यादा अ मतलब जो 50-5 किया मैंने वो थोड़ा सा practically असान लग रहा है बाकि अब आप लोग बताओ कि आपको क्या असान लग रहा है यह ना चलो अगला सवाल देखते हैं चलो एक और देते हैं मैंने बोला आप लोगों से calculate करना आपको क्या 77 % of है ना मैंने यह बोला आप लोगों से कि calculate करना है for example आप लोगों को 45 % of कितना मैं बोलूँ 360 बोलता हूँ चलो इसको बनाओ तो इसका मतलब यहां पर क्या हो जाएग आप लोग का 50-5 हो जाएगा तो 50 % हो जाएगा 180-18 तो 180 because 50 % हो जाएगा कितना इसका 180 और मैनस करेंगे आप लोग 18 तो इसको जब solve करेंगे तो simple सी बात है कितना जाएगा आप लोग का 162 हो जाएगा तो तरीके दोनों हैं जिससे आपको बेस्ट लगे अब बना लीजे अगला सवाल बना ये अभी सिखाया थे मैंने क्या करना अब यहां क्या होगा यहां यहां पर कर में देखूँ अब यहां क्या होगा यहां पर गर में देखूँ तो again 12.25 ना तो मैं 4 से multiply उपर नीचे करूँगा तो यहां पर कितना हो जाएगा मेरा 1200 हो जाएगा और यहां पर कितना हो जाएगा 49 बोलो हो जाएगा 27 percentage of 2600 बोलो हाँ या ना बन जाएगा yes or no क्या मैं बोल सकता हूँ yes or no इतना बताना comment box में तो cancel यहाँ पर cancel तो 49 को मैं 12 से multiply करूँगा और यहाँ पर गर देखा जाए कितना होगा अपलोग का 27 को 26 से multiply करूँगा yes or no बताना comment box में हाँ या ना अब अगर थोड़ा सा यहाँ पर लगाया जाए concept है ना तो 49 को 12 से multiply करना पड़ेगा तो 490 को अगर आप 12 से multiply करते हो तो यहाँ पर कितना हैगा या 12 को 49 से multiply करो तो 12 को 9 से multiply करो गए कितना हैगा आप लोगा 108 तो 8 लिखा 10 क्यारी 12 को 4 से multiply 48 48 48 और 10 हो जाएगा 58 तो यहां अगया 588 और यहां पर 26 को 27 से मुल्टिप्लाइब करना है तो 26 का स्क्वायर 676 और प्लस 26 करोगे उसमें तो यहां पर कितना जाएगा प्लुका 702 तो यहां हो जाएगा प्लुका 702 हो जाएगा तो 8 और 2 10 हो गया 8 और 1 9 हो गया 7 और 5 12 तो यहां पर कितना हो जाएगा प्लुका 12 हो जाएगा तो 1290 स्कांसर आएगा बोलो हाँ या ना यस और नो ऑप्शन नमबर ई आया सवाल अच्छा था समझ में आ गया यस और नो बताना चार और तीन से मल्टिप्लाइ क्यों नहीं करेंगे बटा बता दिया है आप लेट जॉइन किये हैं न आयूश मैंने समझा दिया है कि चार से मल्टिप्लाइ क्यों आप लोग बीच में मत जॉइन करो देखो यार अगर जॉइन करो तो स्टार्टिंग मेंने सब बता रखा इस चार्टिंग में मैंने बता रखा है कि जब यह आएगा तो ऐसे करना होगा, जब यह आएगा तो ऐसे करना होगा, तो आप बीच में जुड़े हैं तो आप पूछ रहे हैं कैसे तो फिर वह आपको clear नहीं होगा, ठीक है? अगला सवाल, इस अब बता रखा है हमने यहापे, तो टेंशन मत लीजे, इसको बनाएगे, अब यहाँ पर देखो, किस से multiply करोगे? मैंने सिखाया है ना किस से multiply करना है? अब मैंने यहाँ पर सिखाया आप लोगों किस से multiply करना है? तो 0.75 है तो यहाँ पर चार से उपर निचे multiply करोगे, तो यहाँ पर किती बाल लाएगा आप लोगका 4, 2, 4, 4, 16, 24 से हो जाएगा, और 20 को यहाँ पर आप multiply करते हो, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? 75 को अगर म मैं इसको 2 से उपर निचे multiply कर देता हूँ यहाँ पर, जो आप लोग ने बताया था, है ना, अगर मैं इसको 2 से उपर निचे multiply कर दूँ यहाँ पर तो कितना हो जाएगा? 410 हो जाएगा, और इधर हो जाएगा 70 मतलब हो जाएगा, 70% कितना हो जाएगा? 410 हो जाएगा, ठ 83 को मुझे 24 से मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा बोलो हाया ना yes or no comment box में बोलो yes or no ठीक है तो गर यहाँ पर देखों, 83 को में 24 से multiply करना है multiply करना है multiply करना, तो 24 को 3 से multiply करो 24 को अगर आप 3 से multiply करते हो जागा 72, 7 carry गया 2 यहाँ 24 को 8 सिमल्टिप्राइ करेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा आप लोग का 192 192 में 7 जोड़ेंगे तो यहाँ आप लोग का 199, add करो 7 और 2 9 हो गया 7 और 2 9 हो गया, 9 और 8 17 हो फिर 9, 10, 11, 12 हो गया और यहाँ पर आएगा 2, तो 2279 सवाल बन गया, option number A आगया अब इसकी कठोर प्रैक्टिस करने पड़ेगी तब चीजे जहन में उतरेंगी देखो अगर हम बहुत प्रैक्टिस करेंगे इसकी ना तब यह हमारे लिए बिल्कुल क्लिर होगा अगर हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो फिर यह क्लिर नहीं होगा अगर हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे तब ही क्लिर होगा अगर हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो फिर यह क्लिर नहीं होगा हमारे तो इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कि कब multiply करना है 2 से कब multiply करना है 4 से यही बहुत एहमियत रखता है हमारे लिए अगला सवाल इहां पर देखो बहुत आराम से हटेगा पसेंटेज़ खटेगा तो यहां जाएगा 56 into 24 हो जाएगा इधर आके प्लस हो जाएगा यहां पर 24 into 18 अब यहां समझेगा थोड़ा सा अगर हम दिमाग करें यहां पर हम 24 अपना common ले सकते हैं तो यहां कितना हो जाएगा प्लोका 56 और 18 को add करेंगे, तो 8 और 6 14 हो गया, और 5 6 और 1 7 मतलब 74 हो गया, यह आ गया आप लो का, अब गुरू multiply करना है यहां पर, तो आपको multiply करना है, ओविस सी बात है, सिंपल सी बात है, कैसे multiply करोगे, तो 20 से पहले multiply कर लो, इसका मतलब यहां पर क्या होगे, आप लो का 20 प्लस 4, तो पहले 20 से multiply करो, 0, 2, 4, 8, 2, 7, 14, फिर 4 से multiply, 4, 4, 16, 28 और 29 हो जाएगा यहां पर, तो यहां हो जाएगा 6, 7, 7, 7 और 1, तो 1, 7, 7, 6, option नमबर 2, मजे में है हाया अगला देखो, अब गुरू यहां पर क्या करोगे, अभी तक तो सर ने यह बताया नहीं हमें, कि सर यहां पर क्या करें, क्योंकि यह थोड़ा सा खतरनाक आ चुका है, तो सर अब बताईए यहां पर क्या करें हम, इसको बनाईए, पैन जरूर रुका होगा आपका यह सवा सवाल देखके कित्ते लोगों को लगा एक बार कित्ते लोगों की हाथ कापे कि हाँ ये सवाल अच्छा है और क्या करें इस समझ में नहीं आ रहे मतलब ये सवाल ऐसी कंडिशन में में ले आता है कभी एक बार कि हम चाहते तो हैं से नहीं कर पाते मतलब जथो जिन्होंने पहले पढ़ लखा है मुझसे वह बना लेंगे बट जो आच पहले बार मुझे देख रहने हैं यहाँ पहली बार मुझे पढ़ लहें या पहली बारी मतलब बिल्कुल बिगनर हैं वो देखके जरूर ये बोलेंगे सर यहाँ पर तो मेरा pen रुख गया because मुझे पल्ले नहीं पढ़ना कि मैं क्या करूँ बट यहाँ पर एक बहुत खास बात है अगर आप एक बात देखे ध्यान से इस तरह का सम जब भी कभी आपको देखने को मिले जहां पर P1 परसंटेज और P2 परसंटेज की वैलू हो जाए 100 तो मेरे भाई होती ही एक लाजवाब ट्रिक अगर P1 परसंटेज और P2 परसंटेज की वैलू 100 हो जाए जैसे कि यहां पे देखो 24 परसंटेज और 76 परसंटेज अगर अप एड करोगे 24 परस 76 अगर अप एड करोगे तो यहां पर आएगा आएगा 100 आएगा बोलो हाई या ना 24 और 76 को add करोगे 100 आएगा बोलो हाँ या न तो जब कभी इस तरह का मौहल बने राइट जब कभी इस तरह का मौहल बने तो कुछ मत करो जो बड़ा वाला ट्रम है न ये इसको ब्रेक कर लो छोटे वाले में मतलब अगर मैं देखू ब्रेक करो इसको तो जाएगा 3760 और अगर मतलब बड़े वाले को ब्रेक करो छोटे वाले में तो 5760 जो है इसको मैं ब्रेक करूं तो यह हो जाएगा 3760 प्लस 2000 और यह हो गया बस कुछ मत करना 24 परसंट आप निकाल देना मतलब जो भी आपने ब्रेक किया उसके साथ में जो भी परसंटेज है उसका परसंटेज निका 200 मतलब 2000 तो यहां कितना हो जाएगा 3760 तो होगा होगा और प्लस अगर मैं निकालू 24% अफ 2000 तो यहां पर कितना हो जाएगा प्लका 480 अगर मैं एड करूं 0 8 6 14 7 4 11 और एक 12 और यहां एगा 4 बोलो हां या ना बजरंग बली की जये आज तो बजरंग बली का दिन है यार हमक यह लाइक दबा के लाइक कीजे शेर कीजे सेशन को और लाइक कीजे अगर समझ में आ गया है तो एक और सवाल है कभी भी मेरे सेशन में आप ऐसा नहीं दिखेंगे कि अगर मैंने कुछ नया पढ़ाया तो वो के वल एक ही सवाल में रह जाए हम उसके दो-तिन सवाल करेंगे ताकि वो उमारे जहन में बैठ जाए और हम उसको बना सके हमेशा के लिए मैं फिर से रिपिट करूंगा इसमें जबी भी कभी आप देखिए कि परसंटेज का सम आपको मिला हो 100% है ना परसंटेज का सम मिला हो आप लोगो 100% तो ध्यान रखना जो भी बड़ा वा 12-7-4-11-1-12 और यहां आएगा चार बात खत्ब एक और सवाल करते हैं इसमें बनाईए ज़्याइज़ा कर दो अगर में देहान देखूं यहां पर तो टाइमर में चलता हूं 20 सिकंड का यह लाइक कर दो कम से कम यार 1200 लाइक तो होने चाहिए तुम लोगों जब अबर्दस में ट्रिक बता रहा हूं भी तो जहर लेवल आना बचा है यार ना कम से कम 1200 लाइक तो होने चाहिए यार अब यहां पर सवाल अच्छा है 33 और 67 को मैं एड करूं तो मुझे मिलेगा 100 तो मैं अगर ब्रेक करता हूं तो यहां से मैं निकाला 3 2 1 0 और जब मैं माइनस करूंगा तो हैं 0 यहां पर 1 यहां पर 3 यहां पर 1 तो इसका मैं निकालूंगा 33 परसंटेज तो 3 2 1 0 33 बंजा 33 3 लिखा करे गया 3 33 बंजा 33 लिखा करेंगे 102 दो लिखा 10 करी 33 बंजा 33 और 10 43 अपॉन में 10 हो जाएगा यहां पर तो देगा 3 2 1 0 मैं एड करोगे 4 3 2.3 तो 0.3 आया 2 आया 3 और 1 4 आयगा 4 और 2 6 आया और यहां पर आया 3 तो 3 6 4 2.3 बात खतम option number E बोलो मजाया लाइक कर देजीगा दबा के क्लियर है मामला आगे बढ़ते हैं अगला सवाल इसको बनाईए यहां पर अगर मैं देखूं तो मुझे क्या मिलेगा इसका मतलब बता है 1 by 6 तो 1 by 6 into हो जाएगा 216 और यहां हो जाएगा 1 by 7 into हो जाएगा 343 तो यहां पर कितना हो जाएगा 36 और यहां हो जाएगा 49 एड करोगे तो नो और छे पंदरा चार तीन साथ और एक आठ रफ्तार में बना दो फटा फट से चूरन तुम लोगों मिल जाएगा चिन्ता ना करो है ना हुआ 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 अब यहां देखो 37.5 का मतलो होता है मेरे भाई 3 by 8 होता है यहां पर और यहां पर कितना हो जाएगा 488 हो जाएगा यहां पर और इसको अगर मैं देखूं ध्यान से तो 18 और 20 20 by 3 percentage तो 20 by हो जाएगा 300 1 by 15 तो 1 by 15 into हो जाएगा 450 तो यहां पर आप लोग का 30 आ गया 8 6 8 बंजा तो हो जाएगा 3 बंजा 3 3 8 6 बंजा 18 प्लस 30 एड करेंगे तो यहां हो जाएगा 3 एक और 2 है ना अगला सवाल जाएगा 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 अच्छा आज मैं सुच रहा हूँ कि तुम लोगो थोड़ा सा 10 मिट एक्स्रा पढ़ा दूँ तो तुम लोग पढ़ लोगे ना तुम लोग कोई जाना तो है नहीं इसको देखो यहां पर कितना हो जाएगा जाएगा सॉल करूं तो देखो एक तो याद कर लो इसको इसका मतलब होता है 2 राइटीन बरना अठारह और दो बीस फिर 200 राइटीन सो क्योंकि इसको सॉल करो घुकए तो आपका आएगा 200 राइटीन परसंटेज थटेगा जीरो यहां हो जाएगा 2 x 3, प्लस, यहां हो जाएगा 28 complete 4 x 7, तो अगर मैं इसको देखू, ध्यान से तो यह है 14 complete 2 x 7 into 2, तो मतलब यह होता है कितना, 1 x 7 into 2, मतलब हो जाएगा 2 x 7, तो जाएगा 2 x 7 into यहां हो जाएगा, 120 तो solve करोगे कितना आएगा अपलोग का 360 आजाएगा ठीक है यहाँ आजाएगा अपलोग का 360 आजाएगा अगला सवाल है बढ़िया शांदर बताना अगर मज़ा आगया हो ना देख के सवाल को तो बताना गुरु जी आज तो मज़ा आगया इसको बनाईए बेटा 66 को प्यूश दिक्षित बेटा ये तो मुझे लगता है कि शाद आप लोग ने बच्पन में सीखा होगा बच्पन का प्यार बूल गया क्या तो थ्री को 66 से मुल्टिप्लाइ करना होता है और फिर दो एड करना होता है तो 198 प्लस दो करोगे अपन हो जाएगा तीन यहां हो जाएगा दो सो बाइट तीन सो है ना सवाल तकड़ा है यह तो अगर मैं इसको देखो ध्यान से यहां पर तो यह अगेन अगर मैं सॉल्व करूँगा इसको तो यहां पर जाएगा कितना 200 बाइनो अभी याद नहीं है तो अब बैसिक से कल लो 200 बाइनो अगर इसको सॉल्व करोगे तो यहां हैंगा 200 बाइनो मतलब जाएगा 2 बाइनो इसको देखा जाए तो ये कितना हो जाएगा 63 अगर मैं यहां से यह जो लिखा हुआ है 63 complete 7 by 11 अगर मैं यहां से 7 निकालनू बाहर तो 9 complete 1 by 11 तो 7 into 100 by 11 मतलब 1 by 11 तो यहां हो जाएगा 7 by 11 तो यहां हो जाएगा 7 by 11 हो जाएगा into हो जाएगा 121 प्लस इसको देखा जाए यहां पर तो इसे में बोल सकता हूँ क्या 100 minus 14 complete 2 by 7 तो 100 minus 1 by 7 तो यहां हो जाएगा अपलो का 6 by 7 into 35 तो यहां पर कितना हो जाएगा 9 8 जा 72 9 1 जा 9 2 1 जा 2 2 8 जा 16 यहां पर किती बार जाएगा 11 बार तो यहां हो जाएगा 77 और यहां कितना हो जाएगा अपलो का 5 बार तो यहां हो जाएगा 30 साथ और दो नो जाएगा साथ और तीन दस और छेस सोला और यहां हो जाएगा दो और देखू आगे और देखू आगे अब यहां पर देखा जाए तो इसका मतलब यहां पर क्या हो जाएगा इसका मतलब यहां पर अगर मैं देखू तो क्या हो जाएगा यहां पर 100 plus 66 complete 2 by 3 और यहां हो जाएगा 100 plus 57 complete 1 by 7 यह करना नहीं है यह बस मैं तुम लोग को दिखाराओं करके कि हाँ यह करना है तो यह हो जाएगा 100 मतलब 1 प्लस यहां हो जाएगा 2 by 3 of 720 plus 1 plus 57 complete यहां पर कितना हो जाएगा अपलोग का 4 by 7 into कितना 630 यह से मन में करना है आपको तो 5 by 3 हो जाएगा यहां पर into 720 और यहां हो जाएगा 11 by 7 into 630 तो 3 से किती बार काटोगे यहां पर 2, 4, 0 बार 7 से किती बार काटोगे यहां पर 90 बार तो यहां पर कितना हो जाएगा अपलोग का 1200 हो जाएगा और प्लस हो जाएगा कितना आपलोग का 990 add करो कि 90 हो गया 12 और 9 21 हो गया 21 90 यहां पर इस cancer आगया option number आगया भी यह सब आपको मन में करना है यह जो कहानी बताई है न मैंने पोशिश करो कि आप मन में करो यार यह सब मन में करो क्योंकि आप इतना समय होगा नहीं कि आप इतना बड़ा-बड़ा कर सको मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ यहां पर आपने कर लिया अच्छा मैं एक प्रोस्पेरेंट हूँ अच्छा 1 6 6 2 x 3 100 और 66 2 x 3 1 plus 2 x 3 मतलब 5 x 3 तो आपको डिरेक्टली लिग देना यहां पर कितना 5 x 3 प्रेक्टिस करोगे बन जाएगा प्रेक्टिस करोगे बन जाएगा मेरे भाई और यहां पर देखो 157 है 100 plus 57 अच्छा 100 का मतलब 1 57 1 by 7 मतलब यहां पर हो जाएगा 4 by 7 तो 1 plus 4 by 7 मतलब 11 by 7 तो यहां पर हो जाएगा 11 by 7 हो जाएगा और यहां पर जाएगा 6 30 क्यों हम कहने क्यों नहीं कर सकते अच्छा बात बताओ देदा अगर फलाने ने सेलेक्शन ले लिया तो तुम लोग भी तो सेलेक्शन लेने जा रहे हो ना अगर किसी X, Y, Z परसंट ने अपना सेलेक्शन ले लिया बैंकिंग जाम क्लेर कर लिया तो आप लोग भी तो बैंकिंग जाम क्लेर कर रहे हो ना अगर उसने कर लिया तो तुम लोग भी कर सकते हो तो अगर हम ऐसे कर रहे हैं तो आप भी इसे कर सकते हैं आप मन में रखिए ना चीजों को क्यों हम इतना बड़ा बड़ा करें जब हम मन में कर सकते हैं यार क्यों हम इतना बड़ा बड़ा करें जब हम इसको मन में कर सकते हैं अपने तो कोशिश करो कि मन में करो हो पाएगा, हो पाएगा, बिल्कुल हो पाएगा क्यों नहीं होगा, हम है न साथ में हम दिलवाएंगे तुम लोगो, हम याद करवाएंगे भाई हम करवाएंगे ना याद जब उसने ले सेलेक्शन ले लिया, उसका देखे देखी हम भी प्रप्रेशन करने लगे, हम भी सेलेक्शन ले लेंगे तो हम ये क्यों नहीं कर सकते इसको देखो जड़ा हम हैं साथ में जिनता मत कर तुम लोग 25 मतलब 1 by 4 25 का मतलब 1 by 4 1 by 4 को मैं 420 से डिवाइट करूंगा तो कितना हो जाएगा 4 को 420 को मैं डिवाइट करूंगा 4 से तो यहां हो जाएगा 265 हो जाएगा 66% अफ चार सो हटेगा चैंसल तो 4 से 24 24 और 24 26 हो जाएगा 264 हो जाएगा और यहां पर गर देखा जाए इसको अब इसको मन में करूंगा 100 प्लस 6 complete 2 by 3 तो 100 का मतलब 1 6 complete 2 by 3 का मतलब 1 by 15 तो 1 plus 1 by 15 मतलब 16 by 15 हो जाएगा और यहां हो जाएगा 360 कर सकते न तो अगर मैं इसको solve करूंगा तो 15 से यहां पर किती बाल जाएगा आप लोगका 2 बार जाएगा तो यहां हो जाएगा 105 हो जाएगा यहां हो जाएगा 264 हो जाएगा और यहां पर गर देखा जाए 16 को मैं 24 से 16 को 24 से multiply करूंगा तो ये 20 का square minus 4 हो जाएगा 400 minus 16 मतलब कितना हो जाएगा अपलोग का 384 कैसे multiply किया 16 को 24 से multiply करने है मैंने देखा यहां पर हो जाएगा 20 minus 4 और यह जाएगा 20 plus 4 तो जाएगा 20 का square minus 4 का square चार चार आठ पांच तेरा छे और एक साथ साथ और आठ पंदरा तीन दो पांच छे एक साथ सेवन फाइफ थरी बताओ clear हुआ हाँ या ना yes और no is this clear to everyone हाँ या ना please comment में जरूर बताएगा comment करके कि हां सरक clear हो गया है ये और अगर clear हो गया है तो फिर हम मतलब करते हैं इसको आगी continue करते हैं ठीक है बताओ is this clear तो अपने कारवा को आगे बढ़ाएं दस मिनिट का वक्त और लेंगे यार क्योंकि फ्रेक्शन्स वाले कहानी थोड़ा सीख लो तो सवाल करना जाके घर पे तो असान तरीके से कर लोगे है ना फ्रेक्शन्स का मतलब होता है नॉर्मल फ्रेक्शन जैसे कि मतलब अगर 10 मिनिट लगेंगे थोड़ा सा और पढ़ लेतें यार क्योंकि शायद ये 10 मिनिट बहुत ज़दा हल्प करें हमें आगे आने वाले सवालों में तो कर लें सब लोग बिल्कुल तयार हो ना कहीं जाओ गो तो नहीं एक बाद ज़दा कमेंट बॉक्स में जोश की मतलब इमो कर लेते ना तो थोड़ा सा fraction base देख लेते हैं सवाल कर लेते हैं थोड़ा सा ताकि दिक्कत ना हो फिर हम आगे और हमें चीजें बैतर हो जाएं ना बस एक बार जोश एक बार कमेंट बॉक्स में दिखा दो कि हां तुम लोग लिकुल तयार हो तो फिर हम जो है मतलब कर ले यहां पर तो मैं कैसे करूँगा एड मैं कैसे करूँगा इसको समझेगा तो यहां पर अगर देखा जाए normal addition of fraction बोलते हैं से तो यहां पर आप देखो 3 हो जाएगा और 2 आपने 3 LC लिए यहां पर है ना शुरू कर लेते हैं तो यह आपका fraction है तो 2 by 3 हो गया और यहां पर ब 3 by 4 यहां क्या करोगे तो अगर इसको देखा जाए तो यहां पर आपका 20 LC हो जाएगा यहां प्थीवन अपर अपने 20 LC हो जाएगा तो पांच टेबल में वहां आता है वीच चार बार तो चार से मुल्टिप्लाई यहां 4 पे तास sector मे ढाल-पांचल 7 मुल्टिप्लाय यहा यहाँ हो जाएगा 16 और यहाँ हो जाएगा 15 तो यहाँ हो जाएगा 31 अपॉन कितना 20 बलाओ हुआ यहाँ यहाँ ना, clear है मैंने आ गया, मैंने बोला 2 x 3 प्लस 3 x 4 प्लस 5 x 6 जड़ा बताओ किता रहेगा इस काहाँ सर तो यहाँ पर देखा जाए, तो मैं एलसिंग किता लोगा 3, 4 और 6 का एलसिंग हो जाएगा 12 तो 3 को 12 स्मिल्टी, मतलब 4 बार आता है यहाँ तो 4 स्मिल्टी प्लाई, 4 यहाँ पर कितनी बार हैगा 3 बार तो 3 स्मिल्टी प्लाई और यहाँ पर 2 स्मिल्टी प्लाई, 8 यहाँ हो जाएगा 9 यहाँ हो जाएगा 10 तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 17 और 10 कितना 27 अपन यहाँ हो जाएगा आप लोग का 12, तो 3 9s आ, 3 4s आ, आंसर आया 9 by 4, एक बहुत simple तरीका होता है, ऐसे करते हैं हम लोग, अब हम बात करेंगे addition of fractions, जैसे कि अगर हम बात करें, कभी के बार आपका लिखा होता है इस तरह से 2 plus 4 by 9, तो आप इसको simple way में करोगे, आप इसको ये नहीं करोगे, कि 9 elsm लिया, फिर यहां पर आपने 1 माना, इसको 9 से multiply किया, तो 18 हो गया, और यहां हो गया 4, मतलब 22 upon 9 हो गया, ऐसे मत करना, आप ऐसे करोगे, 2 plus 4 by 9, तो यहां हो जाएगा, 2 4 by 9, मतलब चिपका दो, क्या करो, चिपका दो, अगर दूर है तो चिपका दो, लिखा हुआ है, 3 3 plus 8 by 11, तो यहां हो जाएगा, 3 8 by 11, चिपका दो, चिपका दो, समझे, मैंने बोला, अगर लिखा हुआ है आपके सामने, 5 plus 9 by 12, तो इसका मतलब हो जाएगा, 5 9 by 12 होता है, चिपका दिया है, यहां, अगरे बताओ, हाँ है न, चलो, अब बात करते हैं, सबस्ट्रेक्शन, माइनस करने वाला, लिखा हुआ है, 4 minus 2 by 3, यह इंपोर्टन है, यह बहुत इंपोर्टन है, 4 minus 2 by 3 अगर लिखा हुआ है, तो क्या करोगे, तो 4 minus 2 by 3 लिखा हुआ है, तो जनरली बच्चे यही करते ह हैं यहाँ पे, कि आपने 3 लिया LCM, यहाँ पे LCM लिया 3, तो 3 को 4 से मिटपले 12, और minus यहाँ हो जाएगा, 2 मतलब हो जाएगा, 10 by 3, solve करेंगा आएगा 3, 1 by 3, क्या आप लोग ऐसे करते हैं, yes or no, क्या आप लोग ऐसे करते हैं, yes or no, कैसे करते हैं, बताओ, yes or no, मत करना आज के बाद ऐसे, जब भी कभी देखो आप, कि लिखा हुआ है, 4 minus 2 by 3 लिखा हुआ है, कुछ मत करना, 4 से 1 कम करो, 3, 2 और 3 का difference आया, 1, और upon में 3 हमेशा रहेगा, because यहाँ पर 3 है, तो upon में 3 रहेगा, answer आया, 3 complete, 1 by 3 बाद खतम, चिक है, मैंने बोला आप लोगों से, 5 minus 4 by 9, क्या करोगे, 5 में से कम किया, 4, 4 और 9 का difference आया, 5, upon यहाँ रहेगा, 9, बाद खतम, answer आ गया, solve कर लो, आजाएगा, solve कर लो, अब आजाएगा, मैंने बोला, 23 minus, 21 upon, 25, कितना जहर लेवल है, यार, मतलब इसको कैसे, अगर हम basic से करना चाहेंगे, तो कितना बड़ा हो जाएगा, यार, नहीं कर सकते, यहाँ पर कितना हो जाएगा, पर 22, difference देखो, 4, upon 25, माजरा clear है, अगला देखो, 4, 23 minus, 2, 3, 1 upon, 2, 4, 0, अब यही आगया माल लो, अब भाया जी, यही आगया, कितना बड़ा सवाल है, कैसे करेंगे इसको, भाई, यहाँ पर, LCM लेना, एक अलग दुनिया वाली बात है, पॉसिबल ही नहीं है, आप लेइन सकते LCM, तो अगर मैं इसको बनाओ यहाँ यहाँ पर, तो कितना हो जाएगा, तो एक कम करेंगे तो हो जाएगा, 4, 22, difference देखा जाए, तो यहाँ हो गया, 9 upon हो गया, 2, 40, लाइक ठोक दे ना, 15 सो लाइक कर दो, मैं बता रहा हूँ, फड़ा फड़ा से लाइक ठोक दो, 15 सो लाइक कर दो, मतलब कहीं न कहीं, लगना चाहिएगी, तुम लोगों को चीज़े clear हो रही है, तो लाइक तो करना है, यार, है ना, और यह दिल में प्यार है तुम लोग के लिए, तब ही मैं एक सापड़ा रहा हूँ, बड़ा दीजेगा, है ना, जल्दी से फटा-फट से बना दो, रेखते हैं यहाँ पर सबसे पहले कमेंट बॉक्स में, इस कहां से कौन करेगा, बड़ाओ, खट से लो लस्म यार, लस्म लो खट से, तो यहाँ पर आपने लस्म के तले लिया, 12 ले लिया यहाँ पर 4 को किते बार 3 बार, तो यहाँ पर आएगा 3 tres-tee-un- sae- unconti bar, तो यहाँ पर आएगा 4 और यहाँपर दो बार, यहाँआ पर लगकद 3, यहाँपर कितना हैत्त प्लुकद 8 आएगा, यहाँपर आपर प्लुकक 10, तो यहां पर कितना हो जाएगा 18 और 21 तो 21 भाई 12 हो जाएगा तो यहां हो जाएगा 3 7 जा और 3 4 जा अगला सवाल तो कि यहां पर कितना यह एक आप जाय गईगए आराम से दिखोगे 7 14 200 अचा बार 21 तो यहां हो जाएगा ट्वल यहां हो जाएगा 18 और हो जाएगा 11 तो 30 और 11 21 है 202 अगला सवाल अब यहाँ पर देखें, गौछ साब देखें तो यह लिखा है 1 by 6 और गुरु, अगर मैं इसको solve करूंगा यहाँ पर तो –1 by 2, plus 1 by 3, अगर मैं इसको दिहान से देखूं तो यह बहुत दिहान से देखूं तो यह हो जाएगा 6 5 by 9 plus 23 upon 18, इतना ही बचेगा खाली बस 18 L-CM हो गया, यहां हो जाएगा 10 और यहां हो जाएगा 23, यहां हो जाएगा 33 upon 18 तो 3 वनज़ा 3, 36 तो 11 भाई 6 आएगा यहां पे इस कांसर यार तुम लोग A बोल लो, 9 क्यों आएगा यार 11 भाई 6 आयेगा देखा जलदबाजी के तुम लोग गलती कर गए यह इस आएगा, देखा खेल हो गया मेरे बाई, अगला समकित अब जब कभी इस तरह का देखने को मिल जाए तो क्या करोगे, जब कभी तुम लोगो इस तरह को देखने को मिलिया तो क्या करोगे यहां पे तो एक बाद ध्यान रखना जो पास-पास है उनके बीच में दूरियां ले आईए और बस इतना ही करना है तो यहां पे अगर मैं देखूँ इसको तो एक काम कर सकते हैं आप कि यहां है 2 प्लस हो जाएगा 3 बाई 5 फिर 3 प्लस 4 बाई 5 हो गया 4 प्लस 3 बाई 5 हो गया तो 2 और 3 और 4 को एड़ कर लो तो 2 और 3 पाँच और 4 नो हो गया फिर यहां पे 3 बाई 5 चार बाई 5 और 3 बाई 5 पाँच 5 पाँच 5 पाँच सब में अलसिम हो गया चार तीन साथ और यहां पर क्या हो जाएगा 2 9 और 2 11 हो गया तो 11 इसकांसर आगी ऑप्शन नमबर A बात खत्म तो इतना बड़ा मत करना ऐसे मत करना इसको मन में करो 2 और 3 और 4 एड़ कर लो 4 तीन साथ और 2 नो वहीं 4 तीन साथ और 2 नो हो गये मेरे परएलाल और अगर fraction वाले हैं सब में 5 5 है तो 5 होजाएगा LCM 4 3 7 और 3 10 होजाएगा यहां पर तो upon होजाएगा 2 तो होजाएगा 9 प्लस 2 मतलब होजाएगा आप लोग का ग्यारा एक और सवाल देता हूँ उस पर ताकि दिक्कत नहूं इसको बनाओ एक और सवाल दिया ताकि दिक्कत नहूं उस पर बनाईए कि तो अगर मैं इसको देखू ध्यान से तो मैं क्या करूंगा मैं क्या करूंगा मैं क्या करूंगा मैं कुछ falling रूब बहुत सिंपल हैं पहले आप जो होल नंबर से उनको एड पर लो तो 2 और 4 2 और 4 कितना होगा आप लोगा छे, 6 05 ग्यारा 2 और 4 6 6 और 5 11 अब अगर ध्यान से देखें 1 by 6 और 5 by 6 1 by 6 और 5 by 6 add करोगे 6 by 6 मतलब 1 मतलब हो जाएगा 12 तो यहाँ पे गर देखा जाए कितना हो जाएगा अप लोक का 12 प्लस 5 by 3 प्लस x बाराबर हो जाएगा अप लोक का 13 तो यहां पर कर देखा 12 मैं इधर ले जाओं तो हो जाएगा x बड़ाबर हो जाएगा 1-5 by 3 तो गुरू यहां पर कितना हो जाएगा minus का 2 by 3 हो जाएगा इसका answer option में कहीं नहीं है सब गलत हो गया option number e हो गया जल्दबाजी में गलती कर लिये ना तुम लोग क्यों जल्दबाजी में कर रहे हो यार बाबू बहार वेट कर रहे है कि बाबू थाना थाया नहीं थाया क्यों जल्दबाजी है मैं तो मैं बोल लहाँ अराम से करो ना रिलाक्स होके करो अराम से बनेगा और 11 बजे जो है ना तो आप अभी 11 बजे ठीक आदे घंटे बाद जो है शुबंसल की क्लास में भी जुड़िएगा वो भी इंपोर्टेंट है एकोली इंपोर्टेंट रोल प्ले करने वाले जितनी मैथ इंपोर्टेंट है सेम टुसेम रीजनिंग इंपोर्टेंट है और उतनी ही इंगलिष इंपोर्टेंट है तो 11 बजे इंगलिष रीजनिंग की क्लास में जुड़िएगा शुबंसल की क्लास में 0 तक की ठीक है ओके चलिए तो ग्लियर हो गया न माइनस का आएगा 2 बाई 3 तो अब आप सब लोग कीजिएगा, यह आप लोग के लिए homework दे रहा हूं है, अच्छे सवाल है, ट्राइ करना इनको, है ना, यह PDF लग जाएगी with children, मैं अभी मैडम से बोल दोता हूं कि children लगा दिया जाए इसमें, मतलब जो fraction values हैं, वो इसमें add कर दी जाएं, और फिर आपक तुम लोग को practice करने के लिए, so please do the practice, इन सवालों की practice कीजएगा, बाकी दोस्तों बता दूँ, आज double validity है, बैंक मापै का price हो गया, कम तो आप enroll कर सकते हैं, code लगा लिजएगा, Y176, that will give you maximum discount, है ना, Y176 code लगाएगा, double validity आप लोगों मिल जाएगी, और आप लोगों को देखेंगे, यह हमारा IBPS, RRB, PO mains का batch है, जो की bank maapack का part है, इसका price कम हो चुका है, तो code लगाएगा, Y176, आपको maximum discount मिल जाएगा, इस particular IBPS, RRB, PO mains के complete batch में, test series भी आपको मिलती है, किसमे, bank maapack में, bank maapack में, bank maapack में ये batch है, bank maapack में ये batch है, bank maapack में current affairs का भी batch है, और संक 6.0 भी bank maapack में मिलेगा, कोई बहुत सी चीजे हैं, जो हम लोग यहां पर नहीं discuss कर सकते हैं, जो हम लोग पेड़ लिगा दिसकस करते हैं, मैनत पूरी है यहां पर बहुत चीजे हैं, जो हम यहां पर नहीं कर पाते, इसलिए आप आएंगे पीड़ क्लास में, जहां पर आ कोट लगाएगा maximum discount मिल जाएगा और 12 प्लस 12 मेने मतलब 24 मंथ वाले बैंक मापैक का प्राइस वह कम हो गया है 3700 अप्रोक्सिमेटली आप लोको यहां पर इसका प्राइस मिल जाएगा अगर आप कोट लगाते हैं मेरा लोके मापैक का प्राइस प्राइस अपके लिखे आप लोको मापैक का पार्ट है तो सारे बेंक मापैक का पार्ट बन सके हैं तो कोट लगा लिजएगा वाई 176 और इसी code के जरीए आप लोग को maximum discount मिल जाएगा try करना बाग किया आप लोग है ना PDF आप लोग को मिल जाएगी God bless you all और आज मतलब है double validity का मौसम तो double validity का part बन जाएए code है आपका y176 this will give you maximum discount take care God bless you all मिलते हैं 11 बजे reasoning की class में शुभमसर की class में till then thank you so much enjoy and like कर देना session को thank you so much bye